दोस्तों नमस्कार। अगर आप आपकी इंस्टीट्यूशन से आपके सारे कर्मचारियों के income tax कलेक्ट करके income tax डिपार्टमेंट में डिपॉजिट करते हो तो आपको हर महीने tds भरना पड़ता है और ये tds के लिए आप एक challan भी साथ में सबमिट करते होंगे। Financial YEAR 2022-23 तक हमारे कंप्यूटर में हम challan की एक कॉपी सेव रखते थे, उसकी प्रिंट निकाल के भी भर सकते थे और इसकी एक्सेल कॉपी में सारी डिटेल भर के भी हम प्रिंट निकालते थे। लेकिन Financial YEAR 2023-24 यानी कि अप्रैल 2023 से मार्च 2024 के लिए इस प्रकार का challan वैलिड नहीं है और बैंक में से हमें सूचना मिलती है कि आपको ONLINE challan निकालना है और हमें जो टैक्स एक्सपर्ट हैं उसके पास इस challan के लिए जाना पड़ता है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आप आपके ही कंप्यूटर से ONLINE challan निकाल के बैंक में भर सकते हो। तो चलो ये सारी प्रोसीजर मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूं। इसलिए आप गूगल सर्च में income tax लिखिए। जैसे ही income tax सर्च करोगे यहां पर आपको अलग-अलग साइट्स दिखाई देगी, लेकिन ये साइट आपको ओपन करना है। जैसे ही आप उस साइट को ओपन करोगे तो आपकी लेफ्ट साइड आपके कंप्यूटर पर ये सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। उसमें से आपको सिलेक्ट करना है ई पे टैक्स। आप ये अच्छी तरह से जानते हो कि आपको जो TDS भरना है वो आपके इंस्टीट्यूशन के टान नंबर से भरना है। यहां पर जो दो बॉक्स बने हुए हैं उसमें पहले बॉक्स पर क्लिक करके आप अपना टान नंबर लिख दीजिए। एक बार टान नंबर लिखने के बाद दूसरे बॉक्स में फिर से वही टान नंबर बिना गलती किए लिखना है, तो फिर से लिखना है। दोनों बॉक्स में सही तरीके से टान नंबर लिखने के बाद टैब बटन को दबाओगे, यहां पर आपको आपका मोबाइल नंबर डालना है।
जैसे कि मैं यहां पर डाल रहा हूं। उसके बाद उसको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपको income tax डिपार्टमेंट की ओर से एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को इसमें एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू में जाना है। यहाँ पर आप एक मैसेज देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है, you have successfully verified through mobile OTP, click continue to make a new payment. और इसके नीचे आपके टान नंबर है और आपकी इंस्टीट्यूशन का नाम है। इसमें नाम पूरा तो नहीं आएगा, लेकिन उसके पहले दो अक्षर और अंतिम दो अक्षर दिखाई देगा। इसके बाद फिर से कंटिन्यू करोगे, यहां पर दिखेगा असेसमेंट ईयर, जैसे कि FINANCIAL YEAR अब हो गया हमारा 2023-24 और इसके लिए असेसमेंट ईयर हो गया 2024-25। तो यहां पर क्लिक करने से ड्रॉप डाउन में ये साल खुलेगी 2024-25। तो इसको क्लिक करोगे और क्लिक करने के बाद जैसे नीचे जाएंगे तो यहां पर आएगा पे TDS. उसमें आप जैसे ही प्रोसीड करोगे, स्टेप बाय स्टेप आपको आगे जाना है। आपको कौन सा सेक्शन और कोड नंबर पसंद करना है, इसके लिए आप आपका पुराना वाला चालान देख सकते हो। जैसे कि मेरी इंस्टीट्यूशन के लिए कोड नंबर 92A एवं सेक्शन 192 ये ठीक है, तो मैं उसको सिलेक्ट कर लेता हूं। फिर से कंटिन्यू करना है तो आपका एक स्टेप कंप्लीट हो गया। इंस्टीट्यूशन है वो अदर देन कंपनी है, तो इसके लिए यहां पर 0021 वो ठीक है। यहां पर हमें हमारी इंस्टीट्यूशन के सारे एम्प्लॉई को मिलाकर जो मंथली टैक्स भरना है वो अमाउंट हमें इसमें एंटर करनी है। मैं यहां पर फॉर एग्जांपल डाल रहा हूं। टैप करोगे, जो जो अमाउंट आपको डालनी है उसमें आगे बढ़िए और लास्ट में आएगा कंटिन्यू। और इस तरह से हमने दो स्टेप कंप्लीट कर दिए। अब सिर्फ एक ही स्टेप बाकी है। यहां से स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाएंगे तो यहां पर हमें कुछ और ऑप्शन दिखेंगे। जैसे कि मेरी इंस्टीट्यूशन में ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा नहीं है, तो मुझे पे एट बैंक काउंटर ये सिलेक्ट करना होगा। इसके लिए मैं जैसे ही उसको क्लिक करूंगा और उसके बाद यहाँ पर नीचे जाएंगे तो यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शन मिलेंगे। उसमें से मुझे चेक सिलेक्ट करना है क्योंकि मैं मेरी इंस्टीट्यूशन का TDS चेक से भरना चाहता हूं, तो मैं यहाँ पर चेक सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद आगे बढ़ूंगा और ये चेक कौन सी बैंक का है, तो मेरी इंस्टीट्यूशन का account State Bank of India में है, तो ये मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब मैं फिर से कंटिन्यू करता हूं तो यहाँ तीनों स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं और अब यहाँ से मैं आगे बढ़ता हूं। यहाँ आपको आपकी जो डिटेल है वो सारी की सारी लिखी हुई दिखेगी, आप उसे वेरीफाई कर लें और उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक करें। जैसे ही आप कंटिन्यू में क्लिक करोगे तो आपको एक और ऑप्शन मिलेगा। यहां पर आपको दिखाई दे रहा है डाउनलोड चालान फॉर्म, उसको क्लिक करोगे तो ये चालान आपके कंप्यूटर पर डाउनलोड हो जाएगा। बस अब उस चालान को लेकर आपकी इंस्टीट्यूशन का चेक उसके साथ रखकर आपको बैंक में जाना है और आपका TDS सबमिट करना है। तो ये जो प्रोसीजर है वो FINANCIAL YEAR 2023-24 यानी कि असेसमेंट ईयर 2024-25 के लिए शुरू हुई है। नमस्कार।